Hi guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं बीएसएनएल के 4G network के बारे में। बीएसएनएल की जो फिलहाल की हालात है, करंट इसकी स्थिति चल रही है, उसके बारे में बात करेंगे। बीएसएनएल की सैलरी के बारे में बात करेंगे। जो रेगुलर एम्प्लॉय हैं और कॉन्ट्रैक्ट वर्कर हैं, उनकी जो सैलरी है वो टाइम से नहीं मिल पा रही है। ऐसा क्या कारण है जो उनकी सैलरी बीएसएनएल टाइम से नहीं दे पा रहा है, उसकी पूरी बात हम करेंगे इस वीडियो में, पूरी इन्फॉर्मेशन को इन्फॉर्म करेंगे। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिए, क्योंकि आपकी इसमें इंफॉर्मेशन हो सकती है जो आपके लिए कुछ ना कुछ तो हेल्प ज़रूर करेगी। तो चलिए अब करते हैं आगे की बात। एक बात और बता दूं वीडियो शुरू करने से पहले कि आप अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो को मेरी को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को पहली बार विजिट किया है, तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो को लाइक करने से आ, बस इतना फ़ायदा होता है और कुछ हमें इतना कोई इससे बड़ा मुनाफा नहीं है। बस इतना फ़ायदा होता है कि हमें लगता है कि जो हमारा कंटेंट है वो हमारी ऑडियंस है उनके लिए समझ में आ रहा है, उनके लिए हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है, तो उससे अच्छा कंटेंट देने की हम कोशिश करते हैं, हम थोड़ा मोटिव हो देते हैं। और आप अगर डिसलाइक करते हैं तो इतना है कि हम डिमोटिवेट हो जाते हैं, जिससे कि कंटेंट अच्छा नहीं आ पाता है। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। चलिए अब करते हैं बीएसएनएल की सैलरी के बारे में बात। सबसे पहले बीएसएनएल की सैलरी के बारे में बात करेंगे कि बीएसएनएल में जो वर्कर्स हैं उनके लिए सैलरी क्यों नहीं दे पा रहा है। बीएसएनएल का सबसे बड़ा मुद्दा केवल बीएसएनएल का 4G हो चुका है। अब हर एक बात में बीएसएनएल 4G दे रहा है कि ये काम होगा बीएसएनएल 4G होने के बाद, ये काम होगा बीएसएनएल 4G लाने के बाद। मतलब कि इसका मेन मुद्दा 4G ही बना लिया है। बीएसएनएल के जो वर्कर्स हैं, बीएसएनएल के कर्मचारी हैं और बीएसएनएल के जो एमडी हैं, सीएमडी कह सकते हैं, सीएमडी और एमडी भी कह सकते हैं उन्हें, मैनेजमेंट डायरेक्टर, और जो हैं पीके पुरवार। रविशंकर प्रसाद जी ने पहले भी कहा था कि बीएसएनएल की सैलरी मिल पाएगी 4G आएगा तभी। तो एक बात मैं इनसे पूछना, सभी से पूछना चाहूँगा कि अगर बीएसएनएल का 4G अभी नहीं आया, एक साल पहले आ जाता तो एक साल पहले सैलरी मिल जाती। अगर एक साल बाद आता है तो जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर हैं उनकी सैलरी का क्या होगा, वो जीवित रहेंगे या नहीं रहेंगे? मैं इनसे एक बात पूछना चाहता हूं और आप भी मुझे बताइए कि कॉन्ट्रैक्ट वर्कर हैं उनकी लगभग 11 से 12 महीने की सैलरी इकट्ठे हो गई है, अभी तक कोई भी सैलरी का एक फूटा कौड़ा भी नहीं मिला है। तो इसमें आप बताइए मुझे कि आपको ऐसे में कैसा लग रहा है और आपको ये वीडियो पसंद आ रही है या नहीं आ रही है? हाँ, और एक बात और बताऊं कि बीएसएनएल के जो रेगुलर एम्प्लॉय हैं उनका इतना कोई भी धंधा नहीं है, क्योंकि उनकी ज़्यादा सैलरी है, उनकी ज़्यादा मांग है, उनके लिए सैलरी दे दी जाती है। इसका बिल्कुल ही उल्टा काम है बीएसएनएल का। बीएसएनएल की जो ज़्यादा सैलरी है उनके लिए टाइम से फिर भी दे दिया जाता है, एक दो महीने की रोकी जा रही है, और जो इसके कॉन्ट्रैक्ट वर्कर हैं उनकी सैलरी नहीं दी जा रही, क्योंकि और क्योंकि उनकी जो सैलरी है वो रेगुलर एम्प्लॉय से बहुत ही कम है। रेगुलर एम्प्लॉय की सैलरी एक आदमी को देंगे, उसमें जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर है वो पांच लोग आराम से संभल जाएंगे। पांच लोगों की सैलरी दे दी जाएगी एक महीने की सैलरी में। कॉन्ट्रैक्ट वर्कर की एक महीने की सैलरी लगभग ज़्यादा से ज़्यादा होती है तो दस हज़ार रुपये होती है, और जो रेगुलर रेगुलर एम्प्लॉय है उसकी पचास साठ नब्बे इतनी होती है लगभग। तो उसमें से अगर पचास हज़ार सबकी मान ली जाए, पचास हज़ार है सबकी मान ली जाए, फिर भी उसमें पांच कॉन्ट्रैक्ट वर्कर संभल जाएंगे। अगर एक बार की सैलरी जो रेगुलर एम्प्लॉय है उनकी रोक ली जाए और वो सैलरी कॉन्ट्रैक्ट वर्कर को दे दी जाए तो एक बार में कॉन्ट्रैक्ट वर्कर संभल जाएगा, उनको कोई चिंता नहीं रहेगी। और जो ये दो महीने की उनकी सैलरी इकट्ठी हो जाएगी, फिर उसमें से एक महीने का उनका रोक कर और अगली सैलरी उन्हें देती जाए, तो इससे बहुत ही ज़्यादा मुनाफा हो सकता है और कंपनी में काम भी अच्छा करने लगेंगे जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर हैं। सबसे ज़्यादा एक बात बताऊं कि सबसे ज़्यादा काम होता है तो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर पर होता है। जो इसके रेगुलर एम्प्लॉय हैं उन पर कुछ भी इतना काम नहीं होता है कि वो करते ही नहीं है, वो सब काम कॉन्ट्रैक्ट वर्कर से ही ऑर्डर करवा के काम करवा लेते हैं और जो ज़्यादा काम करता है उसको ही सैलरी कम है। ऐसा बीएसएनएल में चल रहा है। और भी बहुत सारी कंपनियां जिनमें ज़्यादा काम करते हैं लोग, उनको सैलरी कम दी जाती है, बट उनकी सैलरी टाइम से तो दे दी जाती है, लेकिन इनकी सैलरी भी टाइम से नहीं दी जा रही है। अब इसमें सबसे बड़ा जो काम चल रहा है B S N L four G, B S N L four G लाएंगे, ये है वो है। बीएसएनएल का फोर जी मुझे तो लग रहा है कि इस साल तो आ नहीं सकता, क्योंकि इस साल आएगा तो कैसे आ पाएगा? जब तक ये फोर जी ला पाएगा तब तक जो जियो है वो फाइव जी ले आएगा, और जियो फाइव जी ले आएगा तो जियो फाइव जी ले आएगा तो क्या होगा, फोर जी का कोई माने ही नहीं रहेगी। जैसे कि अभी फोर जी जियो का है, इसके थ्री जी है, थ्री जी में ऐसा ये रगड़ कर चल रहा है, ऐसे ही जब उसका फाइव जी आएगा तो इसका फोर जी भी रगड़ कर ही चलेगा। कुछ फायदा नहीं है फिर इनके फाइव जी फोर जी लाने का कोई फायदा नहीं है। फाइव जी लाए तो थोड़ा बहुत चल सकता है, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि जिनका फाइव जी आने को है और बीएसएनएल का थ्री जी भी कहीं कहीं जगह थ्री जी भी नहीं है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि उनका फाइव जी और बीएसएनएल भी अपना फाइव जी ले आए, ऐसा तो मतलब कि मुमकिन ही है।
तो अगली बात करें कि बीएसएनएल के जो काम है वो क्या चल रहा है। अभी बीएसएनएल का 4G का काम चल रहा है कि टेक महिंद्रा कंपनी ने कह दिया कि हमारे पास सामान अब बन गया है, तैयार हो चुका है, आप अपना सामान ले जाइए। लेकिन बीएसएनएल के पास इतना पैसा ही नहीं है, इतना धन ही नहीं है जो उससे सामान खरीद ले। अब बात करें आगे की, तो एक इसमें एक काम और चल रहा है कि इसकी जो चल अचल संपत्ति है जिसका कोई यूज कम नहीं किया जा रहा है, जिस संपत्ति का, जैसे कोई बिल्डिंग पड़ी है, बहुत बिल्डिंग खंडर हो चुकी है, जो खाली मैदान है इसका बीएसएनएल का लगभग हजारों बीघे के करीब है, उसका कोई यूज नहीं है, उसको बेचने का काम चल रहा है। अगर उसे बेचना है तो जल्दी से जल्दी बेचा जाए, जिससे कि कंपनी में काम किया जाए तो थोड़ा बहुत कंपनी चल सकती है। लेकिन ऐसा बीएसएनएल के लोग कदापि नहीं कर रहे हैं। केवल डेली के डेली उन्हें न्यूज एक ही देनी है। बीएसएनएल का जो बाहरी पैसा है वो उसे बेचकर ही दिया जाएगा, जमीन बेची जाएगी तब इसका जो इस पर जो कर्ज है वो तभी दिया जाएगा, ऐसा डेली कहा जाता है। डेली पीके पुरवार जी कहते हैं कि ये सामान है वो बेचा जाएगा तब ये काम किया जाएगा। धरती बेची जाएगी, जो खाली जमीन जायदाद है वो बेची जाएगी बीएसएनएल की और फिर से उसका पैसा दिया जाएगा। लेकिन ऐसा अभी तक एक भी बार कदम नहीं उठाया है। बीएसएनएल का 4G अब तक लग जाता जब कि ये भाजपा सरकार ने ये थोड़ा इसमें मुठभेड़ कर दिया। चाइना से इसका सामान आने वाला था, तैयार हो चुका था, चाइना ने इंडिया पर अटैक किया, अटैक किया तो 20 लोग लगभग अपने जवान थे वो मारे गए। तो इसमें क्या किया गया, भारत सरकार ने बस इतना ही किया कि हम आपका कोई सामान नहीं खरीदेंगे, आपके जो हमारे इंडिया में ऐप्स चल रहे हैं टिकटॉक, पबजी और भी बहुत हैं, उन्हें बंद करेंगे। तो इससे क्या होता है, इससे बस इतना ही तो होता है कि जो हमारी करेंसी है वो इंडिया से बाहर नहीं जाए। लेकिन इंडिया से बाहर करेंसी जा कब रही है? टिकटॉक से इंडिया की करेंसी कभी बाहर नहीं गई, क्योंकि वो तो गूगल एडसेंस से कमाता है, वो तो इंडिया के लोगों को खुद देता है, उसको मुनाफा है, इतना हम मान सकते हैं कि टिकटॉक को मुनाफा था। लेकिन इंडिया से कोई उसमें करेंसी नहीं जा रही थी, डायरेक्टली करेंसी टिकटॉक नहीं ले रहा था, लेकिन पबजी डायरेक्टली करेंसी लेता था। कोई गन है वो गन खरीदते थे तो उसमें पैसा देना पड़ता था डायरेक्ट, लेकिन पबजी बंद किया, ये बहुत ही मतलब सही काम किया। लेकिन जो टिकटॉक बंद किया उससे वैसे कोई इंडिया को नुकसान नहीं था और इतना बड़ा कोई फायदा भी नहीं था।
लेकिन सबसे घटिया काम है इसका तो बस इसका जो बीएसएनएल का काम नहीं किया जा रहा वो, बाकी सब काम सही है लगभग। और बीएसएनएल का काम तभी किया जा सकता है जब इसके जो एम्प्लॉय हैं वो ढंग से काम करें। बीएसएनएल का जो बीआरएस है वो भी नहीं दिया गया है। बीएसएनएल का बीआरएस भी तभी दिया जा सकता है जब ये ढंग से काम करें तब, और जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर है वो ढंग से काम करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट वर्कर ढंग से काम करते हैं, करते आए हैं, क्योंकि उनके लिए सैलरी कम है, उनके लिए बहुत, वैसे तो सैलरी बहुत कम है, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर है उनके लिए वही सैलरी बहुत काफ़ी है। और वो सैलरी भी नहीं दी जा रही, तो इससे कॉन्ट्रैक्ट वर्कर है उनका थोड़ा दिमाग हिल रहा है कि हमें इतना तो पैसा मिल नहीं रहा है, फिर भी ये हमको सैलरी दे नहीं रहे हैं। तो इसलिए थोड़ा इसमें गड़बड़ हो गया है, इस कॉन्ट्रैक्ट वर्कर के थोड़ा दिमाग में आ गया है कि हम काम नहीं करेंगे। अब काम सब करें मन से तो बहुत ही जल्दी बीएसएनएल चालू हो सकता है, ऐसा माना जा रहा है। लेकिन मुझे तो ऐसा लग रहा है कि बीएसएनएल तभी चल पाएगा जब बीएसएनएल का फोर जी आ जाएगा। और आप मुझे बताइए कि बीएसएनएल फोर जी आने पर कुछ इसको मुनाफा होगा या नहीं होगा, मुझे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। तो thank you for watching दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए जानकारी आपको कैसी लगी, और जानकारी अच्छी लगी हो तो अभी के भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखिए, बाय।